तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे क्या पूछा गया है। Sodium carbonate on reaction with hydrochloric acid in equal molar concentration gives sodium chloride and sodium hydrogen carbonate. तो हमें यहाँ पे इसकी बैलेंस रिएक्शन लिखनी है। तो इसको हम यहाँ पे कैसे लिखेंगे, इसके यहाँ पे फॉर्मूले के नाम हमें पता होने चाहिए जब भी हम यहाँ पे कर पाएंगे। तो सोडियम यहाँ पे Na होता है और कार्बोनेट के साथ मिलकर ये हमारे यहाँ पे क्या बना देता है, Na2CO3। अब आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि यहाँ पे हम Na2 क्यों ले रहे हैं और CO3 क्यों ले रहे हैं। ये सारा हमारा यहाँ पे वैलेंसी पे डिपेंड कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे इसको निकालना चाहूँ तो यहाँ पे Na की जो वैलेंसी होती है वो यहाँ पे क्या होती है, प्लस वन होती है, और सोडियम की यहाँ पे प्लस वन होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे 11 होता है और जो हमारा शेल चलता है वो यहाँ पे 2 8 और लास्ट में हमारा क्या बचा 1। तो ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या करेगा, रिलीज कर देगा, इसलिए यहाँ पे प्लस वन हो जाता है। और प्लस वन को यहाँ पे 2 से करना पड़ेगा, यहाँ पे क्या है Na2 है, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। और कार्बन, कार्बन की जो यहाँ पे वैलेंसी होती है वो यहाँ पे क्या होती है, 4 होती है, तो इसको भी यहाँ पे 4 लेके रखते हैं। और ऑक्सीजन की यहाँ पे क्या होती है, माइनस का 2 होता है, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 8 होता है, इसको 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, तो minus two into three minus का यहाँ पे क्या हो गया, 6 हो गया। तो यहाँ पे 4 और 2 6 प्लस का और ये माइनस का 6, तो ये हमारा यहाँ पे टोटल मिला के क्या हो गया, पूरा बैलेंस हो गया। तो इसलिए हम यहाँ पे इसका फॉर्मूला क्या लिखते हैं, Na2CO3 लिखते हैं। और इसका फॉर्मूला यहाँ पे क्या बना हमारा, Sodium carbonate. क्या बना हमारा यहाँ पे इसका फॉर्मूला, Sodium carbonate बना। और इसके साथ हम यहाँ पे क्या रिएक्शन करवा रहे हैं, hydrochloric acid. तो hydrochloric acid को हम नॉर्मली HCl लिख सकते हैं। और ये दोनों मिलके हमारे यहाँ पे क्या बना रहे हैं, Sodium chloride और Sodium hydrogencarbonate. तो Sodium chloride जो हमारा कॉमन सॉल्ट होता है वो उसका फॉर्मूला यहाँ पे क्या होता है, NaCl होता है। और Sodium hydrogencarbonate का फॉर्मूला होता है Na। हाइड्रोजन का मतलब यहाँ पे H होगा और कार्बोनेट का आपने देख लिया CO3 होता है, तो NaHCO3 यहाँ पे हो जाएगा इसका फॉर्मूला। और यहाँ पे इसके नाम भी लिख देते हैं। ये हमारे यहाँ पे क्या है, सोडियम, ये हमारा यहाँ पे हो जाएगा Sodium chloride, और इसका नाम यहाँ पे क्या था हमारा, Sodium hydrogencarbonate. ये हमारा सोडियम हो गया, H से हाइड्रोजन और CO3 यहाँ पे क्या हो गया हमारा कार्बोनेट। तो आप ऐसे भी इसको यहाँ पे लिख सकते हो, Sodium hydrogencarbonate. और ये यहाँ पे देखते बैलेंस है कि नहीं है। और ये हमारे यहाँ पे क्या है, hydrochloric acid है, ये हमारा hydrochloric acid. अब देखते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से बैलेंस है कि नहीं है। तो यहाँ पे सोडियम हमारे कितने 2 है और यहाँ पे भी Na और Na यहाँ पे ये पूरी तरीके से बैलेंस हो रहा है। कार्बन यहाँ पे कितने, 1 और 2, 2 कार्बन है, यहाँ पे भी हमारे पास 2 कार्बन है। ऑक्सीजन यहाँ पे 3 है, तो यहाँ पे भी ऑक्सीजन 3 है। और जो क्लोरीन यहाँ पे 1 है, यहाँ पे भी क्लोरीन 1 है। तो ये पूरी तरीके से यहाँ पे क्या है, बैलेंस है। तो हमें यहाँ पे और कुछ भी नहीं करना होगा, यही हमारे यहाँ पे फाइनल आंसर होगा। होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।